हेलो गाइस, आप लोग भी hardware hacking सीखना चाहते हो एंड hardware hacking के लिए लैब बनाने में आप लोग कंफ्यूज हो रहे हो, उसमें कौन सा टूल इंस्टॉल करे, कौन सा फर्मवेयर एनालाइजिंग के लिए यूज़ करे, कौन सा हम लोग लॉजिक एनालाइजर के लिए यूज़ करें, अलग अलग टूल्स है, उसका कमांड क्या है, उसका इंस्टॉलेशन का, ये सोच के आप परेशान हो रहे हो। तो इसके लिए मैं ला चुका हूँ एक नया टूल। ये आप लोगों को मेरे गिटहब प्रोफाइल में मिल जाएगा, जिसका नाम है Hardware PT ToolkIT. तो ये जो टूल है हम लोग देखेंगे, ये एक इजी टूल है, एक स्क्रिप्ट है। इसको आप लोगों को आपके जो kali linux मशीन है उसको उधर पे रन कर देना है एंड इजीली ऑटोमेटिकली आपके लैब सेटअप के लिए जितना टूल्स ज़रूरत है वो सारे इंपॉर्टेंट टूल्स डाउनलोड कर देगा। तो ये जो टूल्स है आप लोगों को Description में लिंक मिल जाएगा, ये मतलब गिटहब प्रोफाइल का, आप लोग उधर से जाके देख सकते हो ये गिटहब प्रोफाइल। इधर पे आप लोगों को अलग अलग टूल्स मिल जाएगा, जैसे लाइक flashrom आप लोग को firmware extract and read write करने के लिए, minicom मिल जाएगा। इधर पे आप लोगों को picocom सीरियल कम्युनिकेशंस के लिए, पल्स व्यू है, binwalk है फर्मवेयर एनालाइजिंग के लिए, वायरशार्क्स, एनमैप है नेटवर्क एनालाइजिंग के लिए, उधर पे ESPs है, आप लोग ESP programme करना चाहते हो तो ESP भी प्रोग्राम कर पाओगे एंड और भी टूल्स है। इधर पे अभी भी लिस्टिंग नहीं हुआ है, ये अभी डेवलपमेंट फेज में है एंड अभी ये और भी अपग्रेड होने वाला है इन फ्यूचर, ठीक है। तो ये टूल आप लोग इजीली इंस्टॉल कर सकते हो। इधर पे इंस्टॉलेशन के लिए कमांड्स भी मैंने देके रखा है। तो इधर पे सिंपली आप लोग को ये कमांड, पहले वाला जो कमांड है इधर पे इसको कॉपी करना है एंड ये Ubuntu एंड kali linux दोनों में ही बहुत अच्छा चलने वाला है। तो इधर पे आप लोगों को क्या करना है, टर्मिनल को ओपन कर लेना है। मैं इधर पे काली को यूज़ कर रहा हूँ। तो इधर पे सिंपली आप लोगों को पेस्ट कर देना ये गिट कमांड, गिट क्लोन करके ये कमांड आप लोग को पेस्ट कर देना है, एंटर पे प्रेस कर देना है। तो ये आपके सिस्टम में क्लोन हो जाएगा। उसके बाद ls करेंगे तो इसके बाद देख सकते हो इधर पे एक रेपो आ चुका है। तो इसमें cd करके हम लोग इस फोल्डर में चले जाएंगे, ठीक है। तो इधर पे आप लोगों को एक फाइल मिलेगा .sh करके। तो आप लोगों को क्या करना है, chmod बोल के ये कमांड डाल देना है। ये क्या करेगा, एग्जीक्यूटिबल जो परमिशंस होते हैं वो इस फाइल को ये दे देगा। तो हम लोग ये डाल देते हैं। तो इसने क्या किया है, अभी देख सकते हो ये इसका कलर चेंज हुआ है। ls l करेंगे तो देख सकते हो इसमें अभी एग्जीक्यूटिबल परमिशंस भी आ चुका है, ठीक है। तो इसको क्लियर कर देते हैं। तो इधर पे अभी आप लोगों को एक सिंपल कमांड डालना है ./hardwarepttoolkit.sh। ये जो स्क्रिप्ट है अभी रन करेगा। ये क्या करेगा आप लोगों को बेसिकली, मैं पहले रन कर देता हूँ। तो ये रन करने के बाद बेसिकली आपके पैकेजेस को चेक करेगा कौन सा कौन सा पैकेजेस है। जैसे देख सकते हो इधर पे कर्ल इंस्टॉल नहीं है, तो इसे मुझे अभी परमिशन देना पड़ेगा। तो देख सकते हो flashrom इंस्टॉल नहीं था, ये ने flashrom इंस्टॉल किया है। अभी ये minicom इंस्टॉल कर रहा है एंड ये बहुत फास्ट रन करता है। देख सकते हो picocom भी ऑलरेडी minicom हो गया, picocom हो गया, अभी सिग्रॉक हो रहा है, ठीक है।
अभी देख सकते हो एक एक करके जितने भी टूल्स आप लोगों को ज़रूरत पड़ेगा, अभी लिमिटेड टूल्स है हम लोगों के पास। हम लोग इन फ्यूचर और भी अच्छे अच्छे टूल्स हम लोग इसमें ऐड करने वाले हैं, ठीक है। कि आप लोग एक कमांड डाले, काली का फ्रेश इंस्टॉलेशन करो, एक ऐसे एक टूल किट आप लोग डाउनलोड करो, मतलब जो फ्लैश करो, उसके बाद आपका पूरा लैब एनवायरनमेंट रेडी हो जाएगा। आपके पास एडिशनली कुछ अलग अलग से इंस्टॉल करने का कुछ ज़रूरत नहीं है। देख सकते हो ये टोटली इंस्टॉल हो चुका है। एंड इसको इंस्टॉल करने के बाद आप लोग फिर से इसको रन करोगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा आपके सारे पैकेजेस ठीक से रन हुए कि नहीं। आप देख सकते हो आप लोग के पास इधर पे flashrom हो गया, minicom हो गया, उसके बाद सिगरॉक हो गया, पल्स व्यू हो गया, binwalk हो गया, Wireshark, Nmap, ESP tool, screen, bettercap, ettercap, John, hashcat, इतने सारे टूल्स इंस्टॉल किया है। एंड इधर पे ज़्यादातर हम लोगों को कुछ एडिशनल रिक्वायरमेंट्स होता है, जैसे सिस्टम में गिट होना चाहिए, पाइथन होना चाहिए, कर्ल, wget, उसके बाद जावा का 17 होना चाहिए। हम लोग इसमें इन फ्यूचर रिवर्स इंजीनियरिंग के टूल्स भी इंस्टॉल करने वाले हैं। तो ये टूल्स आप लोग इंस्टॉल करो अपने सिस्टम में एंड यूज़ करो। एंड कैसा लगा मुझे फीडबैक ज़रूर देना। एंड वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। एंड इधर पे जाके हम लोग का जो गिटहब प्रोफाइल है इधर पे जाके फॉलो ज़रूर करना। इधर पे फॉलो बटन आता होगा, ज़रूर फॉलो कर देना, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। एंड आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, लाइक कर देना। एंड फिर से मिलता है एक न्यू वीडियो में, तो बाय बाय।